हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर थ्री, बिहार बोर्ड के जो इंग्लिश का रेनबो पार्ट टू बुक है उसका चैप्टर नंबर थ्री। ये पार्ट टू वीडियो है। इससे पहले हमने एक वीडियो बनाया था पार्ट वन, जिसमें हमने जो है पैराग्राफ वन से लेकर के सिक्सटीन तक पढ़ लिया है। ठीक है, स्टोरी का आपने जो है उसे अगर नहीं देखा होगा तो उस वीडियो को पहले देख लें। आपको ऊपर राइट साइड में आई बटन दिख रहा होगा, वहाँ पे क्लिक करिएगा तो वहाँ से आप डायरेक्ट जो है उस वीडियो को देख पाएंगे। ठीक है, आप पहले उसको ज़रूर देख लें क्योंकि ये एक स्टोरी है, पिछली बातों को नहीं जानेंगे तो आगे वाला भी बात आपको अच्छे से समझ में नहीं आएगा। ठीक है, तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं और पैराग्राफ सेवनटीन से पढ़ना शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे इस चैनल पर नए मेहमान हैं तो कृपया जो है हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें, ताकि वो भी जो है इस चैनल के साथ जुड़ करके घर बैठ करके अच्छे से जो है पूरे इंग्लिश के कोर्स को ना आप ही की तरह वो भी पढ़ पाएँ और समझ पाएँ। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। इससे पहले आपको थोड़ा सा याद दिला देते हैं कि इससे पहले हमने जो है कहानी में क्या पढ़ा था। तो ये कहानी जो है नानू काका, कवि जी Manohar Malgoankar और उनकी माँ, ये मुख्य पात्र हैं, इन्हीं लोगों पे आधारित है। और भी बहुत पात्र आ रहे हैं जा रहे हैं, ठीक है, लेकिन मुख्य यही पात्र हैं। तो इससे पहले हमने देखा कि नानू काका जो है स्टेशन पे आ चुके हैं और कवि जी से मिल चुके हैं। अब ये लोग जो है घर जाने वाले हैं। ठीक है, नानू काका को स्टेशन से रिसीव कर लिए हैं कवि जी और करके जो है ये लोग जो है गाड़ी में बैठ भी गए हैं और घर जा रहे हैं। देखते हैं क्या होता है। It was a time for frankness. Look uncle, I said, I am merely an under secretary on probation. ना कवि जी कह रहे हैं कि जैसे ही पिछले वाले हमने पैराग्राफ में देखा था सिक्सटीन में कि नानू काका ने पूछा कि तुमने जो है मंत्री से मिलने का प्रबंध कब किया है ना, आते ही आते एगो ऑर्डर दे दिए ना। तो अब कवि जी कह रहे हैं कि यही टाइम था पूरा स्पष्ट मेरा बोलने का, क्योंकि कवि जी तो पहले से ही भड़के रह रहे हैं ना नानू काका पे। कह रहे हैं कि यही टाइम था कि स्पष्ट मैं बोल दूं। कवि जी कह रहे हैं कि मैंने भी बोल ही दिया। देखिए uncle, look uncle, I said, मैंने बोला, I am merely an under secretary, मैं केवल एक उप सेक्रेटरी हूँ। क्या हूँ? उप सेक्रेटरी हूँ, वो भी प्रोबेशन पे, यानी प्रशिक्षण पे। And it is more than my job, is worth to go asking for interviews with ministers. ना कह रहे हैं कि मैं सिर्फ एक मामूली ना उप सचिव हूँ और वो भी प्रशिक्षण पर हूँ, यह मेरे बस की बात नहीं है। It is more than my job, यह मेरे से परे है कि मैं जो हूँ किसी मिनिस्टर से जा कर के उसके इंटरव्यू के लिए उससे पूछूं, न उससे समय मांगूं, यह मेरे बस की बात नहीं है ना। क्लियर रूप से कवि जी भी जो है अपने नानू काका से बोल देते हैं। नानू काका कह रहे हैं ओह ना, नानू काका सेड ना I had rather hoped, oh I see. Nanu Kaka कह रहे हैं कि मैंने तो आशा की थी कि तुम जो हो ना मेरा व्यवस्था रखोगे, खैर कोई बात नहीं ना, मैं ही देखता हूँ। वेल नेवर माइंड ना, कोई बात नहीं मैं देखता हूँ, अच्छा कोई बात नहीं है। ही टूक, क्या टूक देखते हैं, A pinch of Snuff, यानी उन्होंने जो है एक चुटकी तंबाकू ली ना। Brushed his fingers delicately on his अंगोछा, और अपने अंगुलियों को उन्होंने अच्छे तरीके से अपने अंगोछा में जो है पोछा ना कुछ देर तक ना। एंड सेट बैक, और कार में जो है वो पीछे अपने मतलब पीठ को ऐसे करके बैठ गए। Closing his eyes and puckering his eyebrows as though in deep thought ना, कह रहे हैं कि उन्होंने जो है ना एक चुटकी तंबाकू ली, अपने अंगुलियों को जो है बहुत देर से ना खूब अच्छे से जो है अंगूछे में अपना अंगूछा जो लिए थे उसमें पोछे और सीट पर पीछे की तरफ झुक के बैठ गए, अपनी आंखों को बंद कर लिए ना, पकड़िंग हिज आईज, और अपने भौं को, नहीं आंखें बंद करके आदमी भौं को ऊपर नीचे घुमाता रहता है, उसी तरह घुमाने लगे ना, और लग रहा था कि बहुत गहरे सोच में डूबे हुए हैं, कुछ सोच रहे हैं लग रहा है, ऐसा प्रतीत हो रहा था। He also clucked his tongue several times in a typically Deccani way registering pity. कह रहे हैं कि और इस दौरान जो है उन्होंने कई बार ना अपने डक्कन तरीके से बहुत बार चुटकियां भी जो है उन्होंने बजाई ना, और जीभ भी चटकाई, नहीं ऐसे करते हैं बच्चों को खिलाते समय, तो उसी तरह कई बार जो है उन्होंने अपने जीभ भी चटकाया ना, और कुछ सोचते रहे। आगे देखते हैं क्या होता है। गाड़ी में बैठे बैठे ये लोग घर भी तो पहुंचेंगे ना। अब जो है धीरे धीरे ये घर पहुंचते हैं। Mother was waiting on the doorstep, her face wreathed in smiled ना। Mother was waiting on the doorstep, कवि जी जो हैं उनको लेकर के आखिरकार घर के द्वार तक पहुंचते हैं। माँ जो है इनकी फेस रेथड इन स्माइल्ड, उनकी माँ की जो चेहरा है वो नानू काका को ना देख करके जो है खिल जाता है, मुस्कुराहट आ जाती है चेहरे पे। आएगी भी क्यों नहीं, उनके भाई जो आए हैं नहीं। She went into squeals of delight over the kitten and made a made a lot of fuss over Nanu Kaka. और माँ जो है इनकी, कवि जी की, वो बिल्ली की बच्ची जो थी बॉक्स, उसको ले लेती हैं और उसको देख करके और भी खुश होती हैं और नानू काका के प्रति बहुत प्यार जताती हैं। I also found that she had installed him in my bedroom so that I had to put a charpoy for myself in the back veranda. अब यही नहीं, कवि जी क्या है, आई ऑल्सो फाउंड, कवि जी कह रहे हैं कि और मैंने ये भी देखा कि माँ ने जो है शी हैड इंस्टॉल्ड हिम, माँ ने जो है उन्हें मेरे ही बेडरूम में उन्हें इंस्टॉल कर दिया और शिफ्ट कर दिया, इंस्टॉल यानी कि शिफ्ट कर दिया। मोबाइल में एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं ना, कवि जी कह रहे हैं कि मैंने देखा कि माँ ने जो है मेरे ही बेडरूम में उनको शिफ्ट कर दिया है, सो दैट ना, जिसके कारण जो है I had to put a charpoy, जिसके कारण जो है मुझे एक खटिया लेकर के ना अपने लिए बरामदे के पीछे जो है बिछाना पड़ा और वहीं सोना पड़ा। एगो आफत है, मतलब इसीलिए ना लग रहा है कि बहुत परेशान थे सुन करके ही ना। कवि जी जैसे ही सुने कि नानू काका आ रहे हैं तो ये परेशान हो गए थे ना, क्योंकि सब यही सब लग रहा है कि ना होने वाला था, ऐसे ही होता होगा उनके साथ, तो इसलिए घबरा जाते होंगे। आगे देखते हैं क्या होता है। एट मदर्स इंसिस्टेंस, यानी माँ के कहने पर, माँ के जिद करने पर, I had taken two days leave from the office ना, माँ के कहने पर मैंने जो है ऑफिस से दो दिन की छुट्टी ले ली ना। कवि जी कह रहे हैं एंड इन द आफ्टरनून, और दोपहर को I drove Nanu Kaka to the north block, और मैंने दोपहर को जो है नानू काका को लेकर के नॉर्थ ब्लॉक गया। He went in to see the minister and I waited in the car park. कवि जी जो है नॉर्थ ब्लॉक मंत्री से मिलने के लिए जाते हैं। कवि जी कह रहे हैं कि नानू काका जो है अंदर कमरे में चले जाते हैं ना, and I waited in the car park, और मैं कार पार्क में इंतजार करता हूँ उनका ना। It was two hours before he returned mumbling colourful Marathi swear words. कवि जी कह रहे हैं कि मैं वहाँ पे इंतजार कर रहा था, लगभग दो घंटा हो गया इंतजार करते करते, तब मैंने देखा कि वो जो है वापस लौट रहे थे, मम्बलिंग और बड़बड़ाते हुए मराठी स्वेयर वर्ड्स, अपनी मराठी भाषा में कुछ बड़बड़ाते हुए मैंने देखा कि वो जो है नानू काका उधर से लौट रहे थे लगभग दो घंटे बाद। सोचिए दो घंटा लग गया, अब पता नहीं क्या हुआ है अंदर क्या नहीं कि इतना बड़बड़ा रहे हैं। I didn't dare ask him what had happened and drove without saying a word. कवि जी कह रहे हैं कि मैंने कुछ पूछने की हिम्मत भी नहीं की। I didn't dare ask ना, मैंने उनसे कुछ पूछने की हिम्मत भी नहीं की। व्हाट हैड हैपेंड, कि आखिर अंदर हुआ क्या कि आप इतना बड़बड़ा रहे हैं। And drove without saying a word, और बिना कुछ पूछे बिना कुछ बोले मैं उनको गाड़ी में ना बैठा करके फिर आगे की तरफ चल पड़ा ना।
He cooled down in a little while though and said ना, वो जो है गाड़ी में बैठ गए और थोड़ा सा शांत हुए और फिर बोले, क्या बोले आइए देखते हैं। Two hours spent being transferred from one chaprasi to another, tramping through the corridors and in the end succeeded in getting a deputy secretary to give me an appointment 3 days from now. ना कह रहे हैं ना कुछ शांत होकर के गाड़ी में बैठ करके 2 घंटा मुझे जो है बिताया, बिताना पड़ा। I spent, मैंने 2 घंटा बिताया, बीइंग ट्रांसफर्ड, 2 घंटा से जो है मुझे एक चपरासी से दूसरे चपरासी तक वो लोग भेजता रहा ना। एकदम पूरे गर्म है और पूरा बोल रहे हैं कि बताइए 2 घंटा तक मुझे रखा वो लोग, 2 घंटा तक मुझे एक चपरासी से दूसरे चपरासी, एक दरवाजे से दूसरे जप-, दरवाजे भेजता रहा। एंड इन द एंड, और यही नहीं 2 घंटा इधर उधर भेज करके मिलवा देता तो, तो भी ठीक होता। और अंतिम में क्या किया, succeeded in getting a deputy secretary, और अंत में 2 घंटा टाइम देने के बाद भी मुझे डिप्यूटी सेक्रेटरी से मिलाया गया। और वो भी क्या बोलता है, to give me an appointment 3 days from now, और वो भी बोल रहा है कि आपको जो है मंत्री से मिलना है तो आज अपॉइंटमेंट लेंगे तो 3 दिन बाद आपको मिलाया जाएगा। सेम फुल, सेम फुल ना, कह रहे हैं कि कितना घटिया बात है, एकदम पूरा गुस्से में है, कह रहे हैं कितनी जो है शर्मनाक बात है। And there was another series of Marathi expletive, और भी बहुत सारी बातें जो हैं मराठी शब्दों में बोलने लगते हैं। In a linguistic emergency my uncle always turned to his mother tongue. कवि जी कह रहे हैं कि मैंने नोटिस किया है कि कई बार जब उनको तेज़ी में बोलना होता है या जब बहुत गुस्से में होते हैं तो हमारे नानू काका जो है अपने मराठी भाषा का ही ज़्यादातर प्रयोग करते हैं। वहीं क्या बहुत से लोग जब गुस्से में होते हैं तो अपनी मराठी भाषा, अपनी मराठी नहीं सॉरी, मतलब अपनी मत-, मातृभाषा, अपनी मदर टंग को ही बोलने लगते हैं लोग। कितना भी कोई इंग्लिश बोलता है, जब गुस्सा आता है, झगड़ा होता है, तुरंत भोजपुरी में आ जाता है, हिंदी में आ जाता है, नहीं तो वही सब बातें हैं। आगे देखते हैं क्या होता है, क्योंकि वहाँ से ये लोग निकल पड़े हैं ना, गाड़ी में बैठे हैं और ये सब बातें हो रही है। A garnish yellow sports car flashed past us, blaring its horn in a uni uninterrupted, sorry ये नहीं है, ये नहीं है, in uninterrupted, uh, blast, and the young man at the wheel waved his hand at me. कह रहे हैं कि ये लोग अभी जा ही रहे थे कि एक गार्निश येलो स्पोर्ट्स कार, एक बहुत ही सुंदर ना पीले कलर की स्पोर्ट्स कार जो है पूरे तेज हॉर्न बजाती हुई इनके कार से आगे की तरफ निकल गई ना, interrupted blast. And the young man, और जो ड्राइवर के सीट पे यंग मैन, एक जो युवक लड़का बैठा था, वो हाथ निकाल करके बाहर, कवि जी कह रहे हैं कि मुझे न दिखा रहा था, मेरी तरफ हाथ हिला रहा था ना, हाय कर रहा होगा, टाई टाई बोल रहा होगा ना, हेलो बोल रहा होगा, जो भी हो।
What a rude man, who was that, Nanu Kaka asked. Nanu Kaka ने मुझसे पूछा कि ये कौन है रूड मैन, बदमाश व्यक्ति इस तरह से हॉर्न बजाते हुए जा रहा है ना, शिष्ट व्यक्ति कौन है ना जो इस तरह से इतना तेज हॉर्न बजा रहा है, तुमको इशारा भी कर रहा है। आगे देखते हैं कि कवि जी जो है क्या परिचय बताते हैं। चैप कॉल्ड रतिराम ना, कवि जी कहते हैं कि, कवि जी बोल रहे हैं कि मैंने कहा चैप कॉल्ड रतिराम ना, लड़के का नाम रतिराम है। Works in the same ministry as mine, यह वहीं काम करता है जहां मैं काम करता हूं, यानी मेरे सेम मिनिस्ट्री में वो भी काम करता है ना, जहां मैं काम करता हूं वहां वो भी काम करता है। आई सी ना, वो कह रहे हैं नानू काका कि वो अब समझा। There was some talk about his going as trade commissioner to Hazrat Barkat Ali. You know the ambassador, but they say it is all off now. I said just to make a conversation. देखते हैं इसको समझते हैं। कह रहे हैं कवि जी कि there was some talk, यानी ऐसी एक बार बातें चल रही थी इस लड़के के बारे में कि ये जो है ट्रेड कमिश्नर हजरत बरकत अली के पास जाने वाला था ना, उनके अंडर में रहने वाला था, उनके साथ काम करने वाला था ना। You know the ambassador, आप जानते हैं हजरत बरकत अली कौन है, वो एम्बेसडर हैं, राजदूत हैं। But they say it is all off now, I said just to make conversation ना, कंजर्वेशन, यानी कह रहे हैं कवि जी कि मैंने जो है नानू काका से ऐसे ही बोला कि इस लड़के को जो है ना एक बार ये ऐसा हल्ला हुआ था, ऐसा बातें चली थी कि ये जो है हजरत बरकत अली के पास जाने वाला है, उनके साथ काम करने वाला है, जो कि ना वो क्या है ट्रेड कमिश्नर हैं, जो कि एम्बेसडर हैं ना, उनके साथ काम करने वाला था, ऐसा एक बार ना बातें चली थी। कवि जी कह रहे हैं कि मैंने ये बातें मतलब ऐसे ही बातचीत के तौर में कह दी, मेरे बात ये बोलने का बहुत खास मकसद नहीं था, बल्कि मेरे मैंने जो है ये बस ऐसे ही वार्तालाप के ना दृष्टि से इस बात को बोला। तब नानू काका क्या बोलते हैं, why don't you get sent out on one of these foreign assignments, Nanu Kaka asked. Nanu Kaka ने पूछा कि तुम्हें क्यों नहीं बाहर विदेश में यानी दूसरे देश में कार्यों के लिए भेजा जाता है, तुम्हें क्यों ही सिर्फ इंडिया में ही रखा जाता है। मान लो कि इसको भी एक बार हल्ला हुआ था कि कमिश्नर उनके साथ, ट्रेड कमिश्नर के साथ रहने वाला है, तुम्हें क्यों नहीं भेजा जाता है कभी ना विदेश कार्य के लिए। तो अब देखिए क्या होता है, कवि जी का दिमाग खराब हो जाएगा नहीं। To get sent a foreign assignments is in the same category as getting an interview with a minister, uncle I said. कवि जी कह रहे हैं कि मैंने कहा कि फॉरेन यानी विदेश कार्य के लिए, विदेशी कार्य के लिए जाना, भेजा जाना उतना ही कठिन है जितना एक मिनिस्टर से मिलना, मिनिस्टर से इंटरव्यू लेना कठिन है मेरे प्यारे अंकल जी, समझ गए आप। सम what unkindly, थोड़ा रुखे भाव से जो है कवि जी कह रहे हैं कि ज़्यादा आसान समझ रहे हैं क्या कि विदेश कार्य के लिए फट किसी को भी भेज दिया जाएगा।
उतना ही कठिन कार्य है जितना कि आपको कठिन लग रहा है एक मंत्री से मिलना ना, उसी कैटेगरी में ये भी आता है, इतना नहीं कि फुट दे किसी को भी भेज दिया जाएगा। इट टेक्स पुल ना, Ratiram is the son of Sohanlal Ratiram, you know the party boss in Delhi. कवि जी कह रहे हैं कि ऐसे ही कोई नहीं ऐरा गैरा जा सकता है विदेश कार्य के लिए, इसके लिए जो है पैरवी होना चाहिए, पैरवी, तब ना विदेश कार्य के लिए भेजा जाएगा। और रही बात रतिराम की कि वो हजरत बरकत अली के पास जाने वाला था, तो मैं आपको बता दूं कि Ratiram is the son of Sohanlal Ratiram. Ratiram जो है वो सेठ सोहनलाल का बेटा है ना, you know आपको पता है, the party boss in Delhi, जो कि दिल्ली के पार्टी बॉस हैं, यानी सोहनलाल रतिराम जो है दिल्ली के पार्टी बॉस हैं और उन्हीं का बेटा है रतिराम, इसलिए उसको जो है कमिश्नर के पास भेजे जाने का ना बातें चली थी। वो कोई अडी नडी लड़का नहीं है ना, उसके पिताजी जो है पार्टी बॉस हैं दिल्ली के, तब ना चर्चा हुआ था, ऐसे ही थोड़े चर्चा हो जाएगा। ये बातें जो है अपने नानू काका को कवि जी समझाते हैं। Nanu Kaka sat up with a jerk, जैसे ही ये बोलते हैं कि सोहन लाल का बेटा है रतिराम, जो कि सोहन लाल दिल्ली का पार्टी बॉस है, सुन करके नानू काका जो है पूरे झटके से जो है फट से एकदम पीछे की तरफ झटका लेके बैठते हैं। व्हाट वाज दैट, क्या कहा तुमने, व्हाट डिड यू से, क्या कहा। सोहनलाल रतिराम सन, क्या सोहनलाल रतिराम का बेटा है ये लड़का। हाउ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ना, कह रहे हैं कि कितना असाधारण बात है। Well well he leaned back in his seat and stared at me for a long time, वह पीछे की तरफ झुक के बैठते हैं और कुछ देर तक कवि जी कह रहे हैं कि मुझे देखने लगते हैं। Now let me सी, नानू काका बोलते हैं कि अब मुझे जो है कुछ देखने दो, कुछ सोचने दो। You have got a close collar Jodhpur coat, क्या तुम्हारे पास कॉलर वाला जोधपुरी कोट है? है ना, रखे हो ना, हैवंट यू, है ना। गुड, ठीक है, रखे होगे तो बहुत अच्छा है ना। पूछ भी नहीं रहे, जवाब भी नहीं ले रहे हैं कि है कि नहीं है, पहले ही बोल रहे हैं कि ठीक है रखे हो तो। And can you tie a turban, क्या तुम एक टाई बांध सकते हो, पगड़ी बांध सकते हो अपने ऊपर, मतलब सर के ऊपर। No well I will have to put it on you although I am no expert, करें कि नहीं नहीं कोई बात नहीं, मैं तुम्हारे सर के ऊपर पगड़ी बांध दूंगा, हालांकि मैं भी एक जो है एक्सपर्ट पगड़ी बांधने में नहीं हूँ, लेकिन फिर भी बांध दूंगा। This tie and collar business is no good this days, ये कॉलर और टाई का बिजनेस आजकल उतना अच्छा नहीं है ना। लेट्स गो होम ना, चलो घर चलते हैं। आफ्टर यू हैव चेंज्ड, जब तुम ड्रेस बदल लोगे ना, जोधपुरी कोट पहन लोगे, टाई बांध लोगे ना, ऊपर पगड़ी बांध लोगे, we will go and see him, तब जाके हम लोग उससे मिलेंगे। सोहन लाल से मिलने की अब इनकी ना मनसा होने लगी।
सी हुम ना, कह रहे हैं कवि जी कि मैंने पूछा कि किससे मिलिएगा। नानू काका बोल रहे हैं वाई क्यों, लाला सोहन लाल ऑफ कोर्स, बेशक लाला सोहन लाल से मिलेंगे। कवि जी कहते हैं कि मैंने पूछा do you know him at all, क्या आप उन्हें जानते हैं थोड़ा भी, कि आप चल दिए मुंह उठा के मिलने के लिए। <laughs> अब देखिए यहाँ पे बातें जो हैं बढ़ रही है, क्या हो रही है आगे चर्चाएं देखते हैं। ऑफ कोर्स नॉट, नानू काका कहते हैं बेशक नहीं जानता हूँ उनको ना। आगे कहते हैं कि हम लोग जो है घर आए, I changed into Jodhpur coat and uncle Nanu Kaka tied a huge tur-, huge orange turban round my head. हम लोग घर आए और घर आते ही नानू काका ने जो है जोधपुरी कोट जो है मुझे पहनाया और एक टर्बन जो है मेरे ऊपर ऑरेंज का जो है बांध दिया मेरे सर के ऊपर। Act as though you were my a sort of DC, he cautioned me as we started for Lala Sohanlal's house. ना कह रहे हैं कि कवि जी जो हैं कह रहे हैं कि मेरे ऊपर जो है बांध दिए, अब कह रहे हैं कि अब तुम जो है इस तरह जाहिर करो, एक्ट एज दाउ ना, इस तरह जाहिर करो कि जैसे तुम मेरे ड्राइवर हो, बिल्कुल एक प्रकार का एडीसी की तरह ना, एकदम मेरे खानदानी ड्राइवर हो, इस तरह के जो है तुम जाहिर करो। He cautioned me as we started for Lala Sohanlal's house. अब जो है ये बातें समझाते हुए उन्होंने कहा कि <clears throat> जब हम लोग जो है लाला सोहनलाल के घर के लिए चलें तो तुम जो है इस तरह से एक्ट करोगे कि तुम मेरे खानदानी ड्राइवर हो, ठीक हो। चलो अब जो है चलने की तैयारी करते हैं, इस तरह की बातें जो है इनमें होती है। आगे देखते हैं। A secretary in spotless white clothes received us and showed us into a cool white room before he asked our business very politely. कह रहे हैं कि जैसे ही हम लोग जो हैं सोहनलाल के घर तक पहुंचे, a secretary in spotless white, कि एक सेक्रेटरी आया जो बिल्कुल साफ सफ़ेद पोशाक में था ना, एकदम बिल्कुल कोई भी दाग नहीं था ना, जो कि हमारा स्वागत किया ना, received us and showed us into a cool white room before he asked our business, और हमारे आने की ना कारण पूछने से पहले जो है उसने क्या किया, एक ठंडे सफ़ेद कमरे की ओर इशारा करने के लिए ना बड़ी नम्रता से हमारे हमसे आग्रह पूछा ना, हमारे बारे में पूछा, हमारे कार्य के बारे में पूछा। यानी सबसे पहले जो है उसने उस घर के तरफ इशारा किया कि अंदर यहाँ चलिए बैठते हैं, और इशारे करते ही जो है उसने हमारे आने के कारण भी पूछा उसी समय, ठीक है।
आगे देखते हैं, just dropped in Nanu Kaka said casually ना, नानू काका कहते हैं अभी अभी उतरे हैं, नानू काका ने सामान्य ढंग से कहा ना। I had come to Delhi for the Zamindars convention और rather unofficial gathering, you know since where zamindars are. कह रहे हैं नानू काका कि बस अभी अभी तो हम लोग उतरे हैं, यहाँ दिल्ली एक जमींदार कार्य के लिए आए हुए थे ना, जमींदारों का सम्मेलन चल रहा है जिसके कारण जो है मैं यहाँ आया हुआ था ना, बिल्कुल गैर सरकारी सम्मेलन आप जानते हैं, क्योंकि zamindars are not not exactly popular this days. आपको पता है जमींदार जो हैं अब उतने लोकप्रिय नहीं रहे ना। VP has also sent a cable, he wants to see me but he is not coming from Washington until tomorrow. कह रहे ना कि अब उतने लोकप्रिय नहीं रहे। वीपी भी जो है उसने भी मुझे एक तार भेजा था, वह मुझसे मिलना चाहते थे, लेकिन कल से पहले वे वाशिंगटन से वापस नहीं आ रहे हैं ना। मैंने सोचा ना, क्या कह रहे हैं कि आई थॉट, मैंने सोचा I might as well see Lalaji and tell him what arrangements we that zamindars have made for the agricultural vote. ना कह रहे हैं कि हमें जो है वीपी से खैर मिलना था, लेकिन वीपी जो है कल तक अभी वाशिंगटन से नहीं आ रहे हैं, इसलिए मैंने सोचा कि चलिए लाला सोहन लाल जी से ही मिल लिया जाए ना, और उनसे जो है मिल करके उन्हें भी बतला दूं कि हम ज़मींदारों ने कृषक मत के लिए क्या-क्या व्यवस्था की हुई है। देखिए बांध रहे हैं पूरा ना, क्योंकि हो सकता है कि लाला लाला भी जो है सेठ है ना, तो वहीं ज़मींदार हैं, तो ज़मींदार ज़मींदार से मैचिंग करा रहे हैं, सोच रहे हैं कि ज़मींदार की बात करेंगे तो वो भी सोचेंगे कि हाँ ज़मींदारों के लिए बहुत कुछ कामें हो रही है। तो कह रहे हैं कि सोचा मैंने भी कि जब तक वीपी नहीं आते हैं वाशिंगटन से, लाला जी से बात करके ना उनसे थोड़ा बातें कर लेते हैं ज़मींदार के बारे में, और उन्हें भी बता देते हैं कि हमने ज़मींदारों के लिए क्या-क्या किया हुआ है। <clears throat> आगे कहते हैं नानू काका sort of trailed off and I could see that he was not really making an impression on the secretary who was just being polite and play, playing it safe. ना नानू काका अभी ये कह रहे हैं कि नानू काका उदास हो गए और मैं देख सकता था नानू काका शॉर्ट ट्रेल्ड, नानू काका थोड़े उनके चेहरा पे उदासी आ गया ना। कवि जी कह रहे हैं कि मैं देख सकता था कि वास्तव में जो है वो सचिव पर कोई ज़्यादा प्रभाव नहीं छोड़ पा रहे थे, was not really making an impression on this secretary ना, प्रभाव नहीं छोड़ पा रहे थे ना, ए, सिवा इसके कि वह विनम्र भाव था ना, एकदम विनम्र भाव की तरह बातें हो रही थी, कुछ ज़्यादा प्रभाव इनका नहीं बन रहा था और सही सही निभा रहा था ना, क्योंकि वो विनम्र भाव उसकी जो हम लोगों को वेलकम किया उसका यही स्वभाव ही है कि विनम्र भाव हमारे सामने जो है ना पेश करे, वहीं वो अपना काम निभा रहा था। I'll have to see whether Lalaji is free, the secretary said. He seldom sees at visitors without a previous appointment. ना अब देखिए वो जो सचिव है वो क्या बोलता है। सचिव ने कहा वे आगंतुकों से ना, ये बोला कि वे आगंतुकों से जो है विरले ही मिलते हैं बिना अपॉइंटमेंट के, इसलिए जो है I have to see whether Lala ji is free ना। कहता है कि मुझे देखना होगा, मुझे देखना पड़ेगा कि क्या लाला जी फ्री हैं, क्योंकि वो सेक्रेटरी बोला क्योंकि वह जो है शायद ही किसी लोगों से, आगंतुक लोगों से जो है बिना किसी अपॉइंटमेंट के मिलते हैं, पहले से बिना लिए गए अपॉइंटमेंट के वो जो है किसी से मिलते शायद ही नहीं, शायद ही हैं ना। तो इसलिए मुझे पहले देखना होगा कि वो फ्री हैं, फुर्सत में हैं कि नहीं हैं, तब जो है आपको हम बताते हैं। Lala ji must have been free because from the adjoining room we could just hear the unhurried gurgle of the hookah and then we could hear the haughty secretary talking to him ना। अब इधर देखिए लाला जी फुर्सत में होंगे ना, इधर ये कह रहे हैं क्योंकि लगे हुए कमरे के अंदर से हमने भी एक आराम की आवाज़ की, हुक्का की आवाज़ सुनी है ना। यहाँ पे बोल रहे हैं कवि जी कि लाला जी बिल्कुल ही फुर्सत में होंगे because from the adjoining room, और एडजॉइनिंग मतलब जो सटा हुआ कमरा है उस कमरे से हमने भी जो है एक आराम के हुक्के की आवाज़ सुनी है, गर्गल ऑफ द हुक्का ना। आदमी जब आराम करता है, फ्री रहता है, तभी हुक्का पीता है ना, तो आराम के हुक्के की आवाज़ अभी अभी सुनाई पड़ी है उस रूम से, तो इस आधार पे लग रहा है कि <clears throat> लाला जी जो है वो फ्री ही होंगे। And then we could hear ना, यहाँ हियर होना चाहिए, could hear H E A R the haughty secretary talking to him ना, और तब हमने सचिव को लाला जी से बात करते हुए सुना, यानी सचिव भी जो है अंदर चला गया। तो अंदर जब चला गया तभी कवि जी को शायद जो है ये आवाज़ सुनाई पड़ती है हुक्के की, तो कवि जी भी जो है इधर अपना अंदाज़ा लगा लेते हैं कि वो फ्री होंगे। आगे आ रहा है कि what day is to is it today, Nanu Kaka asked me ना, नानू काका ने पूछा कि आज कौन सा दिन है ना। और देखते हैं, I thought he was speaking in an usually loud voice Tuesday I told him ना। कवि जी कह रहे हैं कि मुझे लगा कि कुछ वो जो है ज़्यादा ही तेज आवाज़ों में मुझसे पूछ रहे थे ना, लाउड वॉइस, कि कौन सा दिन है आज। अभी थर्टी नाइन में जो देखे हमने कि नानू काका पूछ रहे हैं कि कौन सा दिन है ना, हाँ आज ही के बारे में है टुडे, तो आज कौन सा दिन है, कुछ तेज आवाज़ में पूछ रहे थे। नानू काका ने ऐसा अनुभव किया, सॉरी नानू काका ने नहीं, कवि जी ने, ट्यूसडे आई टोल्ड हिम, तो कवि जी कह रहे हैं कि मैंने भी जो है उतने ही तेज आवाज़ में बोल दिया कि आज ट्यूसडे है ना। ओह only Tuesday, and to think that on Sunday I was in Beirut, amazing isn't it. करें कि ओह केवल ट्यूसडे है आज, एंड टू थिंक और जरा सोचो, दैट ऑन संडे, और संडे को हम लोग कहाँ थे, I was in Beirut, Sunday को यानी रविवार को मैं बेरूत में था। अमेजिंग इजंट इट ना, आश्चर्यजनक है ना कि संडे को मैं कहाँ था, बेरूत में था।
और अभी जो है ट्यूसडे को कहाँ आ गया, इंडिया में दिल्ली आ गया। I swallowed hard amazing I agreed. कवि जी कह रहे हैं कि मुझे जो है ना लपेटते लपेटते इतना फेंक दिए ना कि मुझे लपेटते लपेटते हालत ख़राब हो गया। मैंने किसी भी तरह से उस बात को लपेटा न, स्वेलोड निकला न, जो झूठ जितना बोले ना फेंके जितना कि उसको मैंने किसी भी तरह से लपेटा। अमेजिंग आई अग्रीड, और मैंने भी कहा ना, सहमति जता दिया कि हाँ हाँ बहुत ही अमेजिंग है। And if I had listened to Hazrat I had still be abroad. कह रहे हैं कि और यदि मैं हजरत का सुना होता तो मैं अभी भी बाहर ही होता, विदेश में ही होता। Old H B वो just dying to drag me to the foreign minister, और वो ओल्ड एच बी, अरे वो तो मरा जा रहा था मुझे विदेश मंत्री तक खींच के ले जाने के लिए ना, विदेश मंत्री से मिलाने के लिए मरा जा रहा था। The steady gurgling of hookah in the next room had suddenly stopped. अब इतना फेंके कि इतना फेंकने के बाद जो हुक्के की आवाज़ अंदर से आ रही थी वो आवाज़ अचानक जो है बंद हो जाती है, सडनली स्टॉप्ड, अचानक जो है रुक जाता है। अंदर से लाला जी भी सोच रहे हैं कि बाप रे कौन बड़का आदमी आ गया कि संडे को बेरूत में था और उधर जो है एच बी भी जो है ना उसको आ, मतलब कि रोक रहे हैं, एच बी भी जो है उनसे मिलने के लिए तड़प रहे हैं, कौन इतना बड़ा आदमी आ गया कि इतने बड़े बड़े लोग भी उससे मिलने के लिए तड़प रहे हैं। अचानक हुक्के की आवाज़ जो है बंद हो जाती है ना। What did you से ना, कह रहे हैं कि क्या कहा तुमने। Nanu Kaka asked although I hadn't even opened my mouth. कह रहे हैं कि नानू काका खुद से बड़बड़ा रहे हैं, कह रहे हैं कि क्या कहा तुमने जबकि मैंने कुछ कहा भी नहीं था ना। Hadn't even opened my mouth, कह रहे हैं कि मैंने अपना मुंह भी नहीं खोला था कि अपने से कह रहे हैं कि क्या कहा तुमने। Why didn't I stay back ना, कि क्या तुमने जो है क्या कहा कि क्या मैं <clears throat> वहाँ पे क्यों नहीं रुका, ये बोल रहे हो। You know how it was with H B the last time when he was in Geneva, कि क्या हुआ था पिछली बार एच बी के साथ जेनेवा में, तुम्हें पता भी है ना। Got me involved in the cotton talks beside from Bombay S K had been sending me cable after cable. करें कि मुझे कपास वार्ता में शामिल कर लिया, इसके बावजूद कि बम्बई से एस के मुझे तार पे तार भेज रहा था ना, तार पे तार इनको भेज रहा था। आगे क्या होता है, that was the moment Lala Sohanlal Ratiram came wading out of the inner room with the secretary as he at his heel. न कहते हैं कि अब यही समय था कि लाला सोहनलाल जो है अपने सेक्रेटरी के साथ एकदम जल्दी से न एकदम बाहर की तरफ आता है। And from then on everything was smoothed in the saccharine courtesy of the seasoned political campaigner. ना अब वही क्षण था कि लाला एकदम दौड़ते हुए बाहर आता है अपने सचिव के साथ ना, तब से हर चीज़ बिल्कुल सैकरिन की मिठास घोल करके एक मज़े मंजे हुए राजनीति की तरह बोलते रहा ना, और शिष्टाचार प्रकट करते रहे दोनों लोग। परिचय का काम खत्म हुआ, सचिव जो है क्या करता है, as soon as the introductions were over the secretary was sent bustling off to order coffee and sweethearts and paan. तब जाके सोहनलाल जो है अपने सेक्रेटरी को ऑर्डर देते हैं कि जाओ ना कॉफ़ी पान ये सब लेके जो है आओ। अब सोहनलाल भी देखता है कि बहुत बड़ा आदमी जो है लग रहा है कि हमारे घर द्वार पे आ गया है ना, तो इसलिए जो है वो इनसे मिलने के लिए बाहर आता है और बातें इन लोगों में होने लगती है। और इधर जो है कुछ लाने के लिए भी भेज दिए हैं। देखते हैं आगे क्या होता है। They spared guardedly about zamindars and votes the weather for a few minutes before coming to brass tack ना। आगे क्या होता है कि वे लोग जमींदार, वोट, मौसम आदि की बात तब तक करते रहे जब तक मुख्य मुद्दा नहीं आ गया ना। दे वार्डेड, ये लोग बात करते रहे किस चीज़ की, जमींदार की, वोट की, ये सब की बात करते रहे जब तक कि मुख्य मुद्दा नहीं आ गया। Before coming to brass tack ना, ब्रास टैक मतलब जब तक कि इन लोगों का मुख्य मुद्दा नहीं आ गया तब तक की यही बातें होती रही, जमींदार की बातें होती रही, उन लोगों की वोट की बातें होती रही ना। I hear you know Hazrat Barkat Ali well, Sohanlal said with an ingratiating grin ना। अब देखिए सोहनलाल उधर से एकदम आया है दौड़ते दौड़ते, क्या सुन करके कि एच बी भी इनको जानते हैं ना, वो भी जानते हैं, ये भी जानते हैं, बहुत सारे मंत्री जानते हैं। तो ये सब जानने के लिए सोहनलाल आया है कि आखिर जानते हैं कि कौन आदमी है कि इसको जो है सारे लोग जो है मिलना चाहते हैं इससे ना। तो जैसे ही जो है ये लोग सारे बातें करते रहे जमींदार की, जब तक कि लाला की असली बातें नहीं आ गई। I hear, मैंने सुना ना, कौन बोल रहा है, I hear, वो लाला सोहनलाल बोल रहा है कि मैंने सुना, you know Hazrat Barkat Ali, कि आप हजरत बरकत अली को अच्छी तरह से जानते हैं। सोहनलाल जो है मुस्कुराते हुए न चापलूस से भाव में जो है शब्दों में नानू काका से कहा कि मैंने अभी अभी अंदर के कमरे से सुना कि आप जो है हजरत बरकत अली को भी जानते हैं ना। तो ये बातें जो हैं चापलूसी भरी शब्दों में सोहनलाल कहता है। अभी तक यहीं पर रहने देते हैं, नानू काका और सोहनलाल को थोड़ी देर बात करने देते हैं, ठीक है। और इसमें इतना ही, कुछ देर तक बात करने दिया जाए, फिर नेक्स्ट पार्ट में जो है नेक्स्ट वीडियो में आएंगे हम और आपको जो है 48 से बताएंगे कि आखिर इन लोगों के बीच जो है क्या-क्या बातें हुई। तब तक इन्हें बात कर लेने दिया जाए, ठीक है। जब बातें हो जाएंगी तो मैं आपको अगले पार्ट में यानी पार्ट नंबर 3 में आपको बताऊंगा कि क्या-क्या बातें हुई। आखिर छोड़ दिया जाए बात करने के लिए तभी ना हम बताएंगे आपको, ठीक है। तो इसमें जो है इतना ही रहने देते हैं, आप जो है इसे पूरा ना रीडिंग लगा के कंप्लीट कर लें। बहुत ही जल्द इसका 3 पार्ट भी हम लेके आएंगे, ये पार्ट 2 था ना, तब तक आप इसको रीडिंग लगा के पूरा कंप्लीट कर लें, ठीक है। Thanks for watching this video.